नमस्कार दोस्तों जैशी राम यहां से चालू हुआ फराज नवाब मजलिक का फरजी वाड़ा कैसे इन्हों ने नकली दस्तावेश बनाकर एक फ्रेंच रेजिडेंट लड़की के साथ मिलकर पहले तो निगाह किया बाद में बोगस डॉक्यूमेंट चाहे मेरिट सेटिफि हो वो बनाकर कैसे उसका वीजा अपलाए करके उसको रेजिडेंट बनाने का भारत की नागरिता दिलाने का इन्होंने काम किया यह मैटर अभी पुलिस ने फाइयर दर्च की उनका सौगत करते हैं काफी टाइम से यह पेंडिंग थी फाइयर जो इनके प्रेशर में मैं यह बताना चाहूंगा कि मिया नवाब मलिक और इनका परिवार चाहे ड्रक का हो इनका दमात चाहे यह खुद हसीना पारकर और दाउद के साथ प्रॉपर्टी के लेन दिन पैसे के लेन दिन बेटे का अगर सीविय या इडिक इंक्वारी हो और अब तो बोगस डॉक्य अब के नवाब मलिक के भी अविया आजक्ष़ महिने हो चुख है इसकी वह जाच पर एक चाहिए कि इसकी वी जाच नहीं चाहिए कि क्या यह नवाब मलिक इंक ठीक नहीं हुआ ऐसा कैसे कानून की धंजियों उड़ाकर जो इनको आखरोड में होना चाहिए और यह हॉस्पिटल में कुला में बैटे हुए वहां से पूरा अपना गैंग और नेटवर्क चला रहे हैं इसकी भी जाज होनी चाहिए मैं मांग करूंगा माराश के मुख्यमंतरी एकनाशिंद कि इसकी जाज करें और इसका भी दूत और दूत पानी का पानी हो क्या मिया नवाब मली को बावासिर है कि यहां से भी जूर बोलने हैं धन्यवाद